कड़ाके की ठंड में आपका ठिठुरना और कपकपाना हो जाएगा दूर। सती सिक्योरिटी लेकर आया है आपके लिए हर तरह के हीटर, गीजर, इमर्शन रॉड और कैटल। गीजर तीन लीटर से लेकर 25 लीटर तक हर साइज में। इमर्शन रॉड पानी को गर्म करने का सबसे सस्ता और आसान तरीका। इलेक्ट्रिक केटल चाय और मैगी के साथ अब सब्जी भी बनाना हुआ आसान। हीटर सर्द हवा में भी ठिठुरना होगा दूर। तो फिर देर किस बात की, आइए सती सिक्योरिटी सेंटर, नए साल के भारी ऑफर के साथ अपने घर ले जाइए हीटर, गीजर, केटल और इमर्शन रॉड। सती सिक्योरिटी, सबसे सस्ता सबसे अच्छा। सती सिक्योरिटी, नियर ऋषि भवन, शिव मंदिर चौक, बड़ा बाजार, Katihar, eight five four one zero five Bihar. Contact number zero six four five two two four two five seven three.
कल हमने Katihar के समेली प्रखंड की मुरादपुर पंचायत के नवाबगंज में रहने वाले दुर्गा प्रसाद जायसवाल का वह कथन सुनाया था, जिसमें उसने अपने आप को अभागा और असहाय बताते हुए अपने बड़े बेटे अमर प्रताप बिहार पर कई गंभीर आरोप लगा दिए थे। लेकिन अब यह मामला पूरी तरह पलट गया है। इस मामले में बेटा अमर प्रताप दोषी नहीं है, बल्कि उसका पिता दुर्गा प्रसाद जायसवाल और उसके मंझले बेटे रंजीत जायसवाल, उसकी पत्नी सोनी देवी की साजिश के कारण यह सारा घटनाक्रम हुआ है। अमर प्रताप बिहारी ने आज स्वयं KBC NEWS के सामने इन सारी साजिशों का पर्दाफाश करते हुए कहा कि
सबसे पहले मीडिया कर्मी को धन्यवाद। बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि पिताजी ने जो मुझ पर आरोप लगाया है, सारा सर गलत है, बेबुनियाद है। हमको बदनाम करने के लिए ये साजिश रची गई है। साजिश रचने का जो कार्य है वो मंझले भाई रंजीत जायसवाल, उसकी पत्नी सोनी देवी ने किया है। सब प्रथम हम लोगों को की जो प्रॉपर्टी संपत्ति थी, ज्वाइंट संपत्ति, सोनी देवी ने पिता को मोह माया में जाल में फंसाकर हमारे सबसे छोटे भाई प्रदीप का जो प्रॉपर्टी, जो मकान है, जो दिल्ली में इंजीनियर हैं छोटे भाई, उनके प्रॉपर्टी को ये लोग पिताजी से रजिस्ट्री करवा लिए। पहला रजिस्ट्री अट्ठाईस सात को हुआ। ये छोटे भाई का प्रॉपर्टी है जो दिल्ली इंजीनियर है दिल्ली में। ये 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 बगल में मेरा है। और ये उन्होंने रंजीत की वाइफ सोनी देवी ने पिताजी से रजिस्ट्री करवा लिया। उसके बाद तीन दिन बाद इकतीस तारीख को जो हमारा पुराना घर है, जहाँ पे हम लोग बड़े हुए, पले बड़े, वो बहुत बड़ी बिल्डिंग है, वो रंजीत ने अपने नाम से करा लिया। इकतीस सात को रजिस्ट्री करा लिया। इससे भी मन नहीं भरा। चार तारीख को एक गोडाउन है बहुत बड़ा सा, रंजीत ने अपने बेटे के नाम से यह भी रजिस्ट्री करवा लिया, जो बेटा इनका नाबालिग है उनके नाम से। चार इस ये रजिस्ट्री का डेट चार आठ, यानी दस दिन के अंदर तीन रजिस्ट्रियाँ हुई। जब इसका मैंने विरोध किया तो ये लोग हम पे हावी हो गए, मारपीट करने के लिए हमारे घर पे आ गए, दुकान में ताला मार दिए, पिताजी फरसा लेके आ गए, जिसका वीडियो क्लिप मेरे पास है, थाना में भी दिया गया। आज ऐसी स्थिति हो गई है कि हम बता नहीं सकते हैं। हमारा बिजनेस चौपट हो रहा है, हम हम एक अच्छे व्यवसायिक हैं, हमारा अच्छा व्यापार चल रहा था, मेरा टाइल्स का शोरूम है, मक्के का बड़ा सा व्यापार है, सारे डिस्टर्ब हो रहे हैं। जहाँ तक नब्बे लाख का सवाल है एसबीआई का, वो भी पैसा हमारे मंझले भाई और पिताजी ने चेक के द्वारा सारा पैसा चार साल के अंदर, तीन साल के अंदर निकाल लिए, एक एक करके, जिसका स्टेटमेंट मेरे पास है। रंजीत कुमार चेक नंबर इतना, चार लाख छब्बीस पाँच इक्कीस, दूसरा पाँच छः इक्कीस, उनका स्टाफ चार लाख प्रेमलाल, तीसरा उन रंजीत कुमार फिर तीन लाख, एक एक करके सारे पैसे उन्होंने, सुबोध कुमार पाँच लाख, नब्बे लाख रुपया ये लोगों ने टोटल एक एक करके निकाल लिया। विकास चौधरी उनका रंजीत का साला अकाउंट में ट्रांसफ़र करवाया चेक के द्वारा पिताजी से, तीन चौहत्तर दो सौ पचास दो लाख एक लाख करके, इस तरह करके सारे पैसे ये लोग निकाल लिए और आरोप हम पे लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? क्योंकि हम इसका विरोध कर रहे हैं। एक बात और कहना चाहता हूँ, बहुत बेशकीमती ज़मीन हमारे katihar टाउन में थे, डेढ़ करोड़ की संपत्ति हमने ली थी माँ के नाम से, वह भी प्रॉपर्टी मंझले भाई रंजीत जायसवाल और पिताजी ने दोनों ने मिलके बेच लिया एक बारह दो हज़ार तेईस को। देखिए, और सारा पैसा भागलपुर में फ्लैट और ज़मीन खरीद लिया इन लोगों ने चुपके से। उसके बाद सारे ज़मीन पे टाइटल है, सारे ज़मीन पे हमने पार्टीशन सूट किया था, टाइटल किया था, न्यायालय से हमें चार बारह को टाइटल मिली है, इंजेक्शन मिली है। टाइटल मैंने बहुत पहले किया था। इसके बावजूद सारा ज़मीन रजिस्ट्री हुआ है। हद तो तब हो गई जब इन लोगों ने मोटेशन तक करा लिया, सारे ज़मीन का इन लोगों ने मोटेशन करा लिया, जिसका पेपर मेरे पास है। मैं जिस ज़मीन पर रहता हूँ, जो ज़मीन हमने अपने पैसे से पिताजी के नाम से खरीद किया था, उस ज़मीन पे अब हमने पत्नी ने नींव डाल के मकान बनाया। आज उस पे मैंने टाइल्स का शोरूम है मेरा, मक्का का व्यवसाय है, पंद्रह साल से कर रहा हूँ। अब उन पे भी बुरी नज़र इन लोगों की लगी हुई है। ये लोग इतने आवेश में हैं कि ये कब चाहते हैं कि इनका भी ज़मीन रजिस्ट्री कर लूँ। इस चीज़ को देखते हुए हमने पंचायत के सदस्यों से बात की, भंसावली और पंचनामा के आधार पे हमने भी मोटेशन करा लिया। फिर भी हमारे पिताजी, हमारे भाई, हमारे हमारे <clears throat> मंझले भाई की वाइफ बहुत परेशान कर रहे हैं, हमारे व्यवसाय को डिस्टर्ब कर रहे हैं, हमें बदनाम कर रहे हैं। हमारे बड़े बड़े बेटी हो गई, बच्चे हैं और रोज़गार पे असर पड़ रहा है। हम आप लोगों से गुहार लगाते हैं, आप लोगों से आशा करते हैं कि आप लोग स्थल की जांच करें, सच्चाई क्या है, वहाँ के आदमी प्रतिनिधि आम आदमी से जानकारी प्राप्त लें और दूध का दूध पानी के पानी करें। प्रणाम।
वास्तव में मेरे पिता दुर्गा प्रसाद जायसवाल और मेरा मंझला भाई रंजीत जायसवाल और उसकी पत्नी सोनी देवी ने मिलकर ऐसा भीषण षड्यंत्र रचा है कि उसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। मेरे मंझले भाई रंजीत जायसवाल और उनकी पत्नी सोनी देवी ने मेरे पिता दुर्गा जायसवाल के साथ मिलकर एक भीषण साजिश रची, जिसके तहत उसने न सिर्फ मेरे सबसे छोटे भाई प्रदीप जायसवाल की जमीन और मकान गलत ढंग से अपने नाम यानी सोनी देवी के नाम रजिस्ट्री करा ली, बल्कि उसने परिवार के शहर में अवस्थित एक कीमती जमीन को भी बेचकर डेढ़ करोड़ रुपए सोनी देवी को दे दिए। अब यह तीनों मिलकर मेरी जमीन और मकान भी हथियाना चाहते हैं। जब ये अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाए, तब इन्होंने मिलकर मुझ पर ये झूठे आरोप लगा दिए। बैंक से पैसे निकालने के संबंध में उसने कहा कि।
मैं कभी पैसे निकालने के लिए बैंक गया ही नहीं हूँ, बल्कि मेरे पिता ने ही अपने मंझले बेटे रंजीत के साथ मिलकर पैसे की निकासी की है, जिसका प्रूफ बैंक स्टेटमेंट भी मेरे पास मौजूद है। आप खुद सुनिए धर्म संकट में पड़े इस बड़े बेटे अमर प्रताप बिहारी की बात। अब सवाल तो ये है कि आखिर इस पिता को ऐसी क्या मजबूरी थी कि उसने अपने बड़े बेटे को ही बदनाम करने में कोई कसर बाकी नहीं रखी। यह एक गहन जांच का विषय है। स्थानीय प्रशासन को चाहिए कि मामले की गहराई से जांच करे और झूठे आरोप लगाने वाले के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करे।